तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मोलालिटी का फॉर्मूला जानते होंगे, मोलालिटी को हम लोग स्मॉल एम से रिप्रेजेंट करते हैं। तो weight given in gram of solvent by gram molecular mass, gram molecular mass of, sorry, weight given gram in, weight given in gram of solute by gram molecular mass of solute into thousand by weight of solvent. यही आपका होता है मोलालिटी का फॉर्मूला, ठीक है। मोलालिटी का फॉर्मूला यही होता है, number of moles of solute dissolve per thousand gram of the solvent, ठीक है। अरे बात में चलिए इसको हम लोग रेसिप्रोकल ले लेते हैं। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, M B into W A by W B into thousand, ठीक है। चलिए M B into weight of solvent, ठीक है, वेट ऑफ सॉल्वेंट को आप लिख सकते हैं weight of solution minus weight of solute, W B into thousand, multiply कर देते हैं तो M B into W solution by W B into thousand minus M B, और ये, ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, बाय थाउजेंड। कोई डाउट है? चलिए यहाँ से देखिए हम लोग क्या कर सकते हैं, एम बी को रहने देते हैं, इसको लिख सकते हैं rho into V by W B into thousand minus M B by thousand. यहाँ पे रो जो हो गया वो डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन हो गया, डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन, भी जो हो गया वो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, कोई डाउट है? यहाँ पे रो जो हो गया वो डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन हो गया, भी जो हो गया वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन हो गया, ये आपका वेट ऑफ या मास ऑफ सॉल्यूशन हो गया। तो मास ऑफ सॉल्यूशन कैसे निकालेंगे, डेंसिटी को वॉल्यूम से मल्टीप्लाई कर देंगे तो निकल जाएगा, ठीक है। आरे वास्ते में चलिए हम लोग आगे इधर बढ़ते हैं। One by M equal to, यहाँ से एम बी और डब्ल्यू बी, इसको हम लोग ऐसा लिख सकते हैं M B W B into V by thousand rho minus M B by thousand. यहाँ से ये जो हो जाएगा आपका वन बाय मोलारिटी हो जाएगा, ठीक है, तो यही आपका रिलेशन निकल गया, इंपॉर्टेंट रिलेशन निकल गया आपका मोलालिटी एंड मोलारिटी में। ये आपका कैपिटल एम जो हो गया ये मोलारिटी हो गया, स्मॉल एम मोलालिटी हो गया, एम बी जो हो गया ये gram molecular mass of solute, आई बात समझ में, ठीक है, एंड रो जो हो गया डेंसिटी ऑफ द सॉल्यूशन हो गया। तो यही आपका एक रिलेशन होता है, आप लोग इसको नोट कर लीजिएगा। हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट, molarity ऑफ डाइल्यूशन, ठीक है, molarity of dilution. Molarity of dilution कहने का सेंस क्या होता है कि <laughs> कोई भी आपका गिवन अमाउंट ऑफ सॉल्यूशन रहेगा दिया हुआ, ठीक है, तो उसमें वाटर मिलाएँगे तो वाटर मिलाने के बाद उसके मोलारिटी में क्या चेंजिंग आता है, यही आपका होता है मोलारिटी ऑफ डाइल्यूशन। चलिए इसको पिक्टोरियली हम रिप्रेजेंट करते हैं। देखिए इसका सबसे पहले इनिशियल molarity एम वन रहा होगा, इसका वॉल्यूम we one रहा होगा, ठीक है। इसमें number of moles of, number of moles of solute निकालेंगे, ठीक है, ये आपका लीटर में मान लीजिए रहा होगा, ठीक है, तो number of moles of solute निकालेंगे तो क्या निकलेगा आपको, N equal to M one V one. पता होगा आप लोगों को molarity इक्वल टू क्या होता है, number of moles of solute divided by volume. If litre में होता तो हम लोग ऐसा ही लिखते, और मिलीलीटर में होता तो हम लोग थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देते, बट यहाँ पे हम लीटर में पहले मेंशन कर चुके हैं इसलिए ऐसा रहने देंगे, ठीक है। मोलारिटी का फॉर्मूला होता है N by V number of moles of solute divided by volume in litre of the solution, ठीक है। चलिए इसमें हम लोग क्या करते हैं, इसमें वाटर मिलाते हैं, डाइल्यूट इसी तरह से किया जा सकता है वाटर मिला करके, ठीक है। हम लोग इसमें क्या करते हैं, वाटर मिला देते हैं। तो वाटर तो मिला दिए, बट क्या जो भी सॉल्यूट रहा होगा इसमें क्या उसका अमाउंट चेंज हुआ होगा? बिल्कुल नहीं, ठीक है। यहाँ पे सॉल्वेंट का अमाउंट चेंज हुआ होगा, बट सॉल्यूट का आपका नंबर ऑफ मोल्स फिक्स रहा होगा, ठीक है। तो इसमें मिला देने के बाद ये जो बन जाता है तो ये आपका इस तरह का बन जाता है, इसका वॉल्यूम बढ़ चुका है, ठीक है, इसका वॉल्यूम आपका मान लीजिए we to हो चुका होगा, molarity भी चेंज हो चुका होगा, बट क्या चीज कांस्टेंट होगा, तो नंबर ऑफ मोल्स कांस्टेंट होगा। यहाँ पे नंबर ऑफ मोल्स जितना आपका इसमें इतना जितना रहा होगा उतना ही आपका अभी भी number of moles of solute उतना ही होगा। बात समझ में आ रही है? जैसे मान लीजिए हम लोग वन लीटर पानी लेते हैं, उसमें ढाई सौ ग्राम चीनी को मिला देते हैं, शुगर को मिला देते हैं, ठीक है, एंड then क्या करते हैं उसमें वन लीटर और वाटर ऐड कर देते हैं, तो क्या ढाई सौ ढाई सौ ग्राम जो चीनी लिए थे हम लोग, क्या वो आपका चेंज कर जाएगा? नहीं चेंज करेगा, ठीक है। मीन्स आपका चीनी का अमाउंट जितना था पहले से उतना ही रहेगा, बट हाँ सॉल्वेंट का अमाउंट चेंज हो चुका है, तो सॉल्वेंट का अमाउंट चेंज होगा तो आपका क्या होगा, यहाँ पे molarity भी चेंज हो जाएगा, ठीक है, बट क्या होगा आपका number of moles of solute fix रहेगा, ठीक है। तो चलिए number of moles of solute निकालेंगे तो आपका क्या होगा, यहाँ भी सिमिलरली आपका M two into V two हो जाएगा, ठीक है, बात समझ में आ रही है। ये एंड ये दोनों तो सेम ही होगा, ठीक है, तो हम लोग लिख सकते हैं M one V one equal to M two V two. यहाँ से इस फॉर्मूला का अप्लाई करके आप निकाल सकते हैं रिजल्टेंट molarity. मान लीजिए आपको ये निकालना होगा तो निकाल सकते हैं। बात समझ में आ रही है, ठीक है, आगे बढ़े। चलिए अब देखिए molarity ऑफ मिक्सिंग बताते हैं। molarity ऑफ मिक्सचर, देखिए molarity ऑफ मिक्सचर कहाँ पे कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है, ये आपका molarity ऑफ मिक्सचर नाम से स्पष्ट हो रहा है, मिक्सचर, मिक्सचर में क्या मिक्स करना, मतलब आपके पास दो सॉल्यूशन रहेगा दिया फिर दो से ज़्यादा सॉल्यूशन रहेगा दिया हुआ, मे बी दोनों का दोनों सॉल्यूशन क्या हो सकता है आपका सेम सॉल्यूट का हो सकता है, सेम टाइप का हो सकता है, या फिर क्या होगा नॉन रिएक्शनेबल सॉल्यूशन हो सकता है, जिसको मिलाने के बाद आपका क्या होगा वो रिएक्शन नहीं करेगा। आ रही बात समझ में? आपका क्या हो सकता है दो या दो से ज़्यादा डिफरेंट सॉल्यूशन हो सकता है जो आपका नॉन रिएक्टिंग सॉल्यूशन होगा, जो आपका रिएक्शन नहीं करेगा, या फिर दोनों का दोनों क्या हो सकता है आपका सेम भी हो सकता है। तो ऐसे कंडीशन में आपको सबको मिला देने के बाद जो रिजल्टिंग सॉल्यूशन आएगा उसका molarity क्या होगा, तो उसी को कैलकुलेट करना हम लोग सीखेंगे यहाँ से, ठीक है। आ रही बात समझ में? चलिए स्टार्ट करते हैं। ये आपका फर्स्ट सॉल्यूशन है, इसका molarity हमने माना M one volume V one, ठीक है। ये आपका सेकेंड सॉल्यूशन है, इसका molarity हमने माना M two volume V two, ठीक है। अब क्या करेंगे, दोनों को मिक्स कर देंगे।
ये आपका वन था, ये टू था, ठीक है, मिक्स कर दिए तो क्या होगा आपका, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ if two or more non reacting solutions are mixed are mixed then resulting molarity can be calculated as, ठीक है। चलिए, तो यहाँ से क्या होगा, ये आपका फर्स्ट सॉल्यूशन था, ये सेकेंड सॉल्यूशन था, इसका जो वॉल्यूम हो जाएगा, यहाँ पे हम पहले मेंशन कर चुके हैं कि ये नॉन रिएक्टिंग सॉल्यूशन है। नॉन रिएक्टिंग, नॉन रिएक्टिंग में आपका हो सकता है कि दोनों का दोनों सॉल्यूशन आपका सेम सॉल्यूट का हो सकता है, या फिर ऐसा कुछ सॉल्यूशन हो सकता है जो आपस में मिक्स होने के बाद आपका रिएक्शन नहीं करेगा। आ रही बात में? ठीक, चलिए <laughs> यहाँ पे क्या आपका होगा, दोनों को मिलाने के बाद जब नॉन रिएक्टिंग होगा तो वॉल्यूम ऐड हो जाएगा, ठीक है। molarity जो आपका होगा, रिजल्टिंग molarity हम लोग एम आर मान लेते हैं। आ रही बात में? अब हम लोग रिलेट करते हैं, ठीक है। चलिए इसको कैसा समझेंगे, यहाँ पे जो आपका नंबर ऑफ मोल्स होगा उसको एन वन मान लेंगे, यहाँ पर जो नंबर ऑफ मोल्स होगा उसको एन टू मान लेंगे। अब दोनों को मिक्स कर चुके हैं तो यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ मोल्स कितना होगा जी आपका, तो N one plus N two, जो भी सॉल्यूट होगा सॉल्यूट का टोटल अमाउंट यहाँ पे ऐड हो चुका होगा। आ रही बात में? चलिए, तो यहाँ पे N one plus N two आराम से निकाल सकते हैं हम लोग, ठीक है। चलिए, तो आप ऐसे लिख सकते हैं N one plus N two, ठीक है। ये क्या होगा आपका, ये क्या होगा आपका, एन वन सबसे पहले निकाल लेते हैं। चलिए एन वन निकाल लेते हैं तो क्या आपका होगा, एम वन we one होगा। एन टू निकालेंगे तो एम टू we to होगा, ठीक है। यहाँ पे वॉल्यूम को लीटर में ले रहे हैं, यदि लीटर में नहीं लेते तो यहाँ पे थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ता, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे जो नेट जो आपका नेट जो आपका रिजल्टिंग जो नंबर ऑफ मोल्स होगा वो क्या होगा, N one plus N two होगा, ठीक है। यहाँ पे टोटल मोल्स की बात करते हैं, N one plus N two हो जाएगा, कोई डाउट है? तो यहाँ से देखिए एम वन we one ले सकते हैं plus M two V two ले सकते हैं, और एन आर के प्लेस पे क्या लेंगे, एम आर और V one plus V two. यहाँ पे रिजल्टिंग molarity आपका क्या है, एम आर है, टोटल वॉल्यूम क्या आपका V one plus V two है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ से यही आपका इंपॉर्टेंट रिलेशन निकल गया। आप आराम से यहाँ से आपका क्या कर सकते हैं, एम आर का वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ पे दो सॉल्यूशन हो सकता है या फिर दो से ज़्यादा कितना भी हो सकता है, तीन हो सकता, तीन हो सकता है, चार हो सकता है, कितना भी हो सकता है, ठीक है। आ रही बात में? चलिए इसको नोट कर लीजिएगा आप लोग।
अब देखिए कुछ सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन बताए हैं, जैसे आपका मोलर सॉल्यूशन का आएगा, मोलर सॉल्यूशन, तो इसके लिए molarity का वैल्यू क्या होगा आपका, molarity का वैल्यू क्या होगा, तो वन एम होगा। कहीं पे भी क्वेश्चन में आपको दिया हो सकता है मोलर सॉल्यूशन है, तो मोलर सॉल्यूशन कहने का सेंस क्या आपका, वन molarity इसका क्या आपका होगा, molarity का वैल्यू होगा, ठीक है, वन एम molarity का वैल्यू होगा। चलिए सेमी मोलर सॉल्यूशन की बात करते हैं तो उसके लिए क्या होगा आपका 0.5 एम या फिर बोल सकते हैं वन बाई टू एम, ठीक है। चलिए सेंटी मोलर सॉल्यूशन की बात करते हैं तो उसके लिए क्या हो जाएगा आपका 0.0 एम मिली मोलर सॉल्यूशन की बात करेंगे तो 0.00 एम हो जाएगा, ठीक है, 0.001 एम एंड then आपका इसी तरह से हो जाएगा आर्य भाषा में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, इसको नोट कर लीजिएगा आप लोग। डेसी की बात करेंगे तो वन बाई टेन में से आपका क्या होगा, जीरो पॉइंट वन एम हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं हम लोग, normality. Normality, ये normality टॉपिक क्या होता है, तो ये आप लोग क्लास टेन, क्लास एलेवेंथ में पढ़ चुके होंगे, फिर भी मैं बता रहा हूँ, ठीक है। normality टॉपिक क्या होता है, तो ये बताता है कि आपका कितना number of gram equivalents of solute dissolve है आपका थाउजेंड एम एल ऑफ सॉल्यूशन में, ठीक है। One thousand M L of solution में आपका कितना अमाउंट ऑफ, कितना number of gram equivalents of solute dissolve है आपका, ठीक है, यही आपका क्या होता है, normality होता है। चलिए normality इक्वल टू हो जाएगा formula number of gram equivalents of solute by V. V litre में होगा तो हम लोग इतना ही पर छोड़ देंगे, बट आपका एमएल में होगा तो यहां से क्या करेंगे, थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। यहां पे देखिए नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट्स क्या होता है, तो चलिए नंबर ऑफ, इसको और भी लिख देते हैं हम, W B by E B into thousand by V, ठीक है। यहाँ पे डब्ल्यू बी जो हो गया ये आपका mass of solute in gram, और ई बी जो हो गया ये हो गया आपका equivalent mass of solute, ठीक है। तो आपका नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट समझ में आ गया। नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट ये होता है means <coughs> mass mass given in gram divided by equivalent mass, ये क्या होता है आपका नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट्स होता है, ठीक है। आ रही बात समझ में? चलिए तो यहाँ से इसको और भी आप फॉर्मुलेट कर सकते हैं। W B by E B को हम लोग लिख सकते हैं एम बी बाय एन, ये एन आपका वैलेंसी फैक्टर हो गया। इक्विवेलेंट मास इक्वल टू मैं लिख दे रहा हूं इक्विवेलेंट मास इक्वल टू जिसको हम लोग ई बी कह रहे हैं, वो क्या होगा आपका ग्राम मॉलिक्यूलर मास या फिर molecular mass divided by valency factor. यहाँ पे एन जो हो गया वो वैलेंसी फैक्टर हो गया, ठीक है। चलिए अब देखिए तो ये इसको गौर से देखिए, ये क्या है आपका molarity है, number of moles of solute dissolved in 1 litre of solution, ठीक है, molarity है। तो आपका निकल करके आ गया n equal to N into M, means capital N निकालना होगा तो स्मॉल एन को मल्टीप्लाई कर देंगे कैपिटल एम से, तो आपका निकल जाएगा normality का वैल्यू। आ रही बात में, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा हम समझा देते हैं कि आपका एन होता क्या है। जैसे एच सी एल की बात करेंगे तो इसके लिए एन का वैल्यू आपका 1 होगा। क्यों होगा एन का वैल्यू 1? क्योंकि एच प्लस के रूप में सी एल माइनस के रूप में देता है। किसी आयनिक कंपाउंड के लिए वैलेंसी फैक्टर का वही वैल्यू होगा जो आपका नंबर ऑफ, या बोल सकते हैं कि कितना अमाउंट ऑफ निगेटिव चार्ज है, कितना अमाउंट ऑफ आपका क्या है पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। एच टू एस ओ फोर की बात करेंगे तो इसके लिए आपका 2 हो जाएगा, क्योंकि दो एच प्लस और आपका S O four two minus. हाँ, ये कभी कभी इसके पास 1 भी होता है, जब क्या होगा आपका सिंगल एच प्लस और आपका H S O four minus के रूप में आपका डिसोसिएट होगा सॉल्यूशन में तब, ठीक है। तब उसके, उस केस में क्या हो जाएगा इसके पास आपका, इसके पास क्या हो जाएगा आपका 1 भी हो सकता है। आ रही बात में N A, N A C L के लिए बात करेंगे, एन ए सी एल के लिए तो इसके लिए आपका 1 होगा, क्योंकि आपका क्या देता है एन ए प्लस और सी एल माइनस के रूप में सिंगल सिंगल आपका क्या है ये एनायंस एंड कैटायंस है। आ रही बात में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। चलिए रिप्रेजेंटेशन कुछ देख लीजिए, जैसे नॉर्मल सॉल्यूशन बोलेगा, नॉर्मल सॉल्यूशन, तो इसका मतलब समझेंगे कि इसका normality का वैल्यू क्या होगा आपका, वन एन होगा, ठीक है। सेमी नॉर्मल सॉल्यूशन आपको बोलेगा तो इसका मतलब होगा जीरो पॉइंट फाइव एन, ठीक है। सेंटी नॉर्मल सॉल्यूशन आपको बोला जाएगा तो zero point zero one N, है ना। आ रही बात में इसी तरह करके आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग, देखिए परसेंटेज के रूप में आपका हो सकता है दिया हुआ, तो वहाँ से भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो देखिए डी जो होगा आपका, ये density of, density of solution gram per ML में होगा, ठीक है। एक्स जो होगा वो percentage by mass of solute, ठीक है। तो यहाँ से आप कैलकुलेट कर सकते हैं, लेट कर लेंगे। सॉल्यूशन जो हो जाएगा कितना होगा, density into thousand means density into volume जो हो जाएगा आपका total mass of the solution हो जाएगा, ठीक है। तो आपका यहाँ पे मास ऑफ द सॉल्यूट कितना होगा, तो मास ऑफ द सॉल्यूट जो होगा वो x by hundred into D into thousand, ठीक है। X into D into ten gram आपका क्या हो गया, मास ऑफ सॉल्यूट हो गया। चलिए तो यहाँ से normality का वैल्यू जल्दी जल्दी निकाल लेते हैं हम लोग। क्या हो जाएगा, weight given in gram divided by equivalent mass into thousand by volume, यही होता है फॉर्मूला, ठीक है। यहाँ से normality इक्वल टू हो जाएगा डब्ल्यू बी, डब्ल्यू बी को हम लोग लिख देते हैं ये x into D into ten into thousand पहले से गिवन है, वॉल्यूम आपका थाउजेंड एम एल लिए हैं, ये कैंसिल हो गया। और ई बी का जो वैल्यू बात करेंगे तो एम बी और बाई वैलेंसी फैक्टर, तो यहाँ से आपका निकल कर क्या आ जाएगा N equal to small N into X into D into ten by M B, ठीक है। आप चाहे तो molarity के फॉर्मूला से भी डायरेक्ट एन से मल्टीप्लाई करके निकाल सकते हैं, ठीक है। आ रही बात समझ में? चलिए ये आपका क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग, नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग फॉर्मेलिटी लास्ट।
फॉर्मेलिटी। ये फॉर्मेलिटी क्या होता है? तो बहुत ही आसान, सिर्फ और सिर्फ इसका डिफिनेशन पढ़ना है, इसका यूज भी अभी तक आपका ट्वेल्थ क्लास में होता नहीं कहीं पे, ठीक है। तो फॉर्मेलिटी होता है it is the number of formula mass of solute dissolved per litre of the solution, ठीक है। ये आपका क्या होता है, आपका वन लीटर ऑफ सॉल्यूशन में कितना नंबर ऑफ फार्मूला मास आपका डिसॉल्व है किसी भी सॉल्यूट का, वही क्या होता है, फॉर्मेलिटी होता है। तो इसका यूज हम लोग कहाँ करते हैं, तो इसका यूज हम लोग आयनिक सॉल्यूट के रूप में करते हैं, जहां पे आपका क्या रहेगा, आयनिक कंपाउंड आपका सॉल्यूट के रूप में रहेगा, ठीक है। It is used in ionic solution, ठीक है। चलिए, तो ये, ये आपका सारे कंसंट्रेशन रिप्रेजेंटेशन थे, ठीक है। तो अब हम क्वेश्चंस कराते हैं आप लोगों को, आप लोग देखिएगा कैसे कैसे क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। कुछ क्वेश्चंस मैं लाया हूँ। फर्स्ट क्वेश्चन आपका है calculate, calculate the molarity of pure water, ठीक है। प्योर वाटर का molarity हम लोग कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो बहुत ही आसान है प्योर वाटर का molarity कैलकुलेट करना। देखिए इसका डेंसिटी आपको पहले से दिया हुआ है वन ग्राम पर एम एल, ठीक है। तो यहाँ से सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, लेट कर लेंगे, let volume of water equal to thousand M L, ठीक है। तो मास ऑब्वियसली निकल जाएगा आपका, mass of water equal to तो थाउजेंड इंटू डेंसिटी, ठीक है। एंड डेंसिटी आपका दे रखा है वन, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, thousand into one gram पर एम एल, यहाँ से आपका M L M L cancel हो जाएगा, तो आपका बच गया क्या, थाउजेंड, ठीक है। चलिए, तो आपको मास भी निकल गया। molarity का फॉर्मूला होता है W B by M B into thousand by V, ठीक है। यहाँ से एम बी आपको पता है थाउजेंड ग्राम थाउजेंड बाय ये एटीन होता है एंड ये भी आपका थाउजेंड दिया हुआ है, ये कैंसिल हो गया। तो इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो फिफ्टी फाइव पॉइंट फाइव molarity हो जाएगा।
ठीक है, मीन्स प्योर वाटर का आपका molarity जो हो गया 55.5 हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं, इसको देख लीजिएगा, पॉज करके समझ लीजिएगा, एंड फिर भी समझ में ना आए तो मैं INSTAGRAM का आईडी डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा, उस पर आप मुझे फॉलो करके एंड then पूछ सकते हैं। और फिर जिसके पास व्हाट्सएप नंबर होगा मेरा, वो आपको व्हाट्सएप, व्हाट्सएप पे भी पूछ सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, नोट करते जाइएगा आप लोग। The mole fraction of methyl alcohol in an aqueous solution is 0.02 and its density is 0.994 gram per centimeter cube. Determine its molarity and molality. ठीक है, चलिए ये आपका क्वेश्चन है। देखिए इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे। एक्वस सॉल्यूशन है, देखिए क्वेश्चन का मीनिंग समझिए, एक्वस सॉल्यूशन है, कहने का सेंस क्या होगा आपका, C H three O H जो होगा ये आपका वाटर में डिजॉल्व होगा। ठीक है, चलिए तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो यहाँ से देखिए आपका मोल फ्रैक्शन दिया हुआ है, मीन्स आपका mole fraction of C H three O H दिया हुआ है, इसका मतलब लेट कर लेंगे सबसे पहले, let number of moles of C H three O H equal to X and number of moles of H two O equal to Y. तो क्या हो जाएगा, mole fraction of C H three O H जो होगा वो क्या होगा, X by X plus Y, and यही आपका दे रखा है 0.02। ठीक है, चलिए यहाँ से क्या करते हैं लोग निकालते हैं 0.02 प्लस एक्स इंटू ये हुआ आपका, यहाँ से x equal to 0.02 into x plus 0.02 into y, इसको उठा के इधर ले आते हैं तो कितना हो जाएगा 0.98 इंटू एक्स 0.02 वाई। ठीक है, चलिए तो x by Y by X equal to हो जाएगा आपका 49। कैलकुलेट कर लीजिएगा, इधर ले आएंगे, इसको उठा के इधर ले आएंगे तो आपका <coughs> 2 को 49 से मल्टीप्लाई करने पर आपको 98 आता है, ठीक है। चलिए y by x equal to आपका निकल गया 49। आपसे पूछा जा रहा है मोलारिटी, ठीक है, तो आप दोनों कैलकुलेट कर सकते हैं, molarity एंड मोलालिटी दोनों कैलकुलेट कर सकते हैं। तो देखिए हम लोग मोलारिटी कैलकुलेट करते हैं। मोलारिटी का जो फॉर्मूला होता है W B by M B into thousand by V, ठीक है। चलिए यहाँ से देखिए डब्ल्यू बी, डब्ल्यू बी को क्या लिख सकते हैं हम लोग, डब्ल्यू बी, या फिर सीधे लिख सकते हैं इसको number of moles, number of moles of solute, ठीक है। चलिए number of moles of solute आपका कितना दिया हुआ है, एक्स, तो एक्स लिख दिए, ठीक है, इंटू थाउजेंड वॉल्यूम, वॉल्यूम आपका दिया हुआ है, वॉल्यूम आपका दिया हुआ है, नहीं दिया हुआ है, ठीक है, डेंसिटी दिया हुआ है, डेंसिटी दिया हुआ है, तो डेंसिटी दिया हुआ है तो वहाँ से हम लोग क्या कर सकते हैं, वॉल्यूम निकाल सकते हैं। देखिए तो सबसे पहले क्या करेंगे, वाटर का नंबर ऑफ मोल्स दिया हुआ है तो मास आपको निकालना होगा वाटर का, वाटर का आपको मास निकालना होगा, मास ऑफ वाटर, तो क्या हो जाएगा y इंटू एटीन हो जाएगा, क्योंकि नंबर ऑफ मोल्स दिया हुआ है एंड इसका मॉलिक्यूलर मास पता है, तो मास पता आपका टोटल मास पता हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे y इंटू एक्स हो गया, ठीक है, कोई डाउट है, ये आपका क्या हो गया, उसका मास निकल गया। अब आपको वॉल्यूम चाहिए तो वॉल्यूम इक्वल टू क्या हो जाएगा जी, मास पता चल गया आपको, मास पता चल गया, ठीक है, तो क्या हो जाएगा आपका मास ये है एंड आपका डेंसिटी दिया हुआ है, डेंसिटी दिया हुआ है, तो क्या करेंगे, मास में हम लोग डेंसिटी से डिवाइड कर देंगे, डिवाइड कर देंगे तो आपको वॉल्यूम पता चल जाएगा। यहाँ पे सेंटीमीटर क्यूब दिया हुआ है, सेंटीमीटर क्यूब एंड एमएल आपका दोनों का दोनों सेम ही होता है, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, वॉल्यूम आ गया। तो यहाँ पे हम लोग पुट कर देते हैं वॉल्यूम के प्लेस पे, तो y इंटू एटीन और बाई zero point nine nine four, तो x by y into thousand into zero point nine nine four by eighteen. X by Y का वैल्यू, वाई बाई एक्स का वैल्यू यहाँ पे निकाल चुके हैं, तो एक्स बाय वाई का वैल्यू कितना हो जाएगा, वन बाई फोर्टी नाइन हो जाएगा, into thousand into zero point nine nine four by eighteen, ठीक है। तो यही आपका molarity हो गया, इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो आपका molarity निकल जाएगा, ठीक है। आपको molality चाहिए, आपको molality चाहिए तो molality भी निकाल सकते हैं आप। देखिए कैसे निकालेंगे molality.
तो मोलालिटी इक्वल टू होता है number of moles of solute by mass of the solvent. Number of moles of solute आपको पता है एक्स, मास ऑफ सॉल्वेंट भी पता है वाई इंटू एटीन, तो यहाँ से क्या हो जाएगा एक्स वाई वाई का वैल्यू आपका वन बाई फोर्टी नाइन पता है, तो यहाँ से आपका मोलालिटी भी निकल जाएगा, आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। कोई डाउट है, समझ में आ रही है? ठीक है, चलिए तो नेक्स्ट लेक्चर आप लोगों को कल आएगा, ठीक है, तो तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।